Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम macro economics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं, यानी कि हमारे 2nd term बोर्ड के लिए कौन-कौन से important question हैं जो कि हम लोगों को आने चाहिए। सो गाइज ये जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इसकी पिक मैंने अपनी पोस्ट में भी डाली है, तो आप वहां से देख सकते हो, अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन इसके साथ साथ अगर आपको कुछ ट्रिक्स और क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट किया जाता है आंसर चेक करने के लिए आप ये वीडियो को ज़रूर देखिए, ताकि आपको पता चले कि हम पूरा पेपर करके आने पर भी हमारे मार्क्स कहाँ कट हो जाते हैं। सो कौन-कौन सी छोटी-छोटी गलतियाँ जो हम कर देते हैं जिसकी वजह से मार्क्स कट हो जाते हैं। सो मेरा यही एम रहेगा कि कम समय में ये पूरा पेपर आपको कराऊं और इसके साथ साथ आप भी अपने साथ इसे अटेंड करो, मतलब अटेम्प्ट करो, ठीक है, तो सॉल्व कर सकते हो आप। जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन जो है guys, what is the meaning of double counting. तो आप लोगों को पता है डबल काउंटिंग का मतलब क्या होता है, अगर आपने नेशनल इनकम पढ़ा है। हाँ, two measures to avoid it, दो तरीके कौन से जिससे इसे अवॉइड किया जाता है। सो डबल काउंटिंग का मतलब क्या होता है भाई, बताओ जल्दी से। डबल काउंटिंग का मतलब होता है refers to counting of an output more than a one time, यानी कि अगर आप आउटपुट को एक से ज्यादा बार काउंट करते हो in the production process is called a double counting, ठीक है। तो अगर प्रोडक्शन प्रोसेस में कोई एक आइटम थी उसको आपने एक से ज़्यादा बार काउंट कर लिया तो उसे डबल काउंटिंग कहते हैं, जिससे हमारा जीडीपी कैलकुलेशन गलत आता है, नेशनल इनकम गलत आती है। इसलिए हमें किसी भी आइटम को डबल काउंट नहीं करना चाहिए। कैसे अवॉइड कर सकते हैं, तो दो तरीके बता रखे हैं। फाइनल आउटपुट, यानी कि फाइनल आउटपुट मेथड के थ्रू आप जो फाइनल आउटपुट निकल के आया उसको कैलकुलेट करो। सेकेंड इज वैल्यू एडेड, जितना जो सेक्टर वैल्यू ऐड करता है वही ऐड करो। सो उसे डबल काउंटिंग कहा जाता है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को ये आना ज़रूरी है। सेकेंड क्वेश्चन जो है वो प्रैक्टिकल है, जो मैं चाहती हूँ कि आप मेरे साथ अटेम्प्ट कर सकते हो, जिसमें आपको रियल जीडीपी गिवन है थर्टी थाउजेंड। रियल जीडीपी कितना गिवन है गाइज आपको थर्टी थाउजेंड। प्राइस इंडेक्स कितना गिवन है आपको one hundred and ten and base given है हंड्रेड। आपको नॉमिनल जीडीपी निकालना बोला है, तो देखो नॉमिनल जीडीपी का फॉर्मूला क्या होता है, nominal GDP is equals to real GDP into price index upon में बेस, राइट। अब रियल हमें गिवन है थर्टी थाउजेंड, प्राइस इंडेक्स गिवन है हंड्रेड एंड टेन और बेस है हंड्रेड का। अगर आप इसे सॉल्व करोगे आंसर आएगा थर्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है, जो कि हमारा रियल जीडीपी निकल गया। तो आपको रियल एंड नॉमिनल के क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं। इसके साथ साथ जो थर्ड क्वेश्चन है गाइस, उसमें हमसे थ्योरी में पूछा है एक्स पोस्ट नहीं एक्स इंट सेविंग किसे कहते हैं, एक्स एंड सेविंग किसे कहते हैं, और इसके साथ साथ एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट किसे कहते हैं। सो आपको यहाँ पे मीनिंग लिखना है एक्स एंड सेविंग का and ex post investment. So guys ante मतलब होता है प्लान्ड, क्या होता है मतलब, सो एक्स एंड का मतलब क्या होता है प्लान्ड, एंड पोस्ट का मतलब होता है एक्चुअल। तो आपको किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, ex ante saving, ex ante investment, या फिर पोस्ट सेविंग पोस्ट इन्वेस्टमेंट, दोनों तरीके से किसी की भी डेफिनेशन पूछ सकते हैं। सो देखो एक्स एंड सेविंग का मतलब क्या होता है, refers to the planned saving by the household at a different level of income, यानी कि जो भी household sector different level of income पे प्लानिंग करता है सेविंग की, उसे एक्स एंड सेविंग कहते हैं। And the ex post investment refers to the actual investment made by the firm in a year, यानी कि फर्म ने जो एक साल में इन्वेस्टमेंट करी उसे हम लोग एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं। या फिर आप एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट का refers to the actual investment in a year भी लिख सकते हो। ठीक है, तो ये डेफिनेशन ज़रूर पढ़नी है आपको और याद रखनी है। इसके अलावा हमारा जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ बनता है वो क्या है, देखो इजी इजी क्वेश्चन है बट ये वो क्वेश्चन है जो आपको आने चाहिए। Question number four guys practical है एंड आई वांट कि आप साथ में सॉल्व करो क्योंकि ये ज़रूरी है। देखो हमें यहाँ पे बोला है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इज 8750, सो C is equals to 8750। आगे वो कहते हैं रेशियो ऑफ एपीसी, एपीसी और एपीएस का रेशियो है हमारा seven is to one. Okay, calculate the level of income in the economy, यानी कि हमें क्या निकालना है, वाई निकालना है, सिंपल। सो अब आपको पता है एपीसी और एपीएस का क्या है रेशियो सेवन इज टू वन, यानी कि अगर हम बोले, अ, एपीसी का फॉर्मूला क्या होता है, APC is C upon Y, average propensity to consume C upon Y होता है। ठीक है, अब हमें ये सी, सी गिवन है दैट इज 8750 और हमें वाई निकालना है। अब एपीसी एक्चुअल में क्या है गाइस, 7 कितना है हमारा, एपीसी क्या दे रखा है 7, और 7 डिवाइडेड बाय क्या होगा 7 प्लस 1 8। ठीक है, तो यहाँ पर हमें रेशियो मेंशन करना है सेवन बाय एट, क्योंकि अगर हमारी, अ, जो कंजम्पशन है वो 7 है, सेविंग 1 है, तो total income is equals to 8 है। तो रेशियो सेवन बाय एट इक्वल रखना है eight seven five zero divided by Y के। यहाँ पर इसको अगर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये सेवन वाई यहाँ पर आ गया और 8 को मल्टीप्लाई करना है 8750 से, 0।
सेवेंटी थाउजेंड सेवन वाई, तो वाई का आंसर आ जाएगा आपका टेन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। सो ये आपको मेंशन करना है और टेन थाउजेंड यानी कि आपकी इनकम निकल के आ गई। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी होते हैं सॉल्व करने, लेकिन काफ़ी आसान है। देखो अगर आपको कंसेप्ट ये वाला क्लियर है तो ये क्वेश्चन करना आसान है, ठीक है। इसके बाद इन्होंने थ्योरी का क्वेश्चन बोला है, कौन सा है थ्योरी का question guys? Intermediate and final goods में क्या डिफरेंस है, दो बताने हैं, बता सकते हो। इंटरमीडिएट गुड्स की डेफिनेशन क्या होती है? Refers to those goods which are used in our production process and resale purpose. And final goods कौन से गुड्स होते हैं? Which are available for the consumption and investment. Intermediate goods को हम नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करते, फाइनल गुड्स को नेशनल इनकम में इंक्लूड करते हैं। इंटरमीडिएट, अ, जो गुड्स होते हैं वो अभी भी प्रोडक्शन प्रोसेस में होते हैं, फाइनल गुड प्रोडक्शन प्रोसेस के बाहर पहुँच चुके होते हैं। सो बहुत आसान से डिफरेंस है इसके, ठीक है, जो आपको पता होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है चैप्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन नंबर सिक्स में गाइस हम लोगों को बोला है how should the following will be treated while estimating national income. National income calculated करते वक्त इनको किस तरीके से ट्रीट किया जाएगा विद रीजन। एनी थ्री बोला है, लेकिन मैं आपको सारे बताऊंगी। Construction of a new house, अगर नया घर बनता है तो गाइस क्या ये नेशनल इनकम में आएगा? यस, ये नेशनल इनकम में आएगा। बिकॉज क्यों आएगा? बिकॉज इससे प्रोडक्शन हो रही है किस चीज़ की? गुड्स एंड सर्विसेज की। गुड्स एक, एक आइटम तैयार हो रहा है, सो इसे नेशनल इनकम में हम इंक्लूड करेंगे। सेकेंड है guys interest on public debt. तो इंटरेस्ट ऑन पब्लिक डेट को हम नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करते क्योंकि ये गवर्नमेंट ने लोन ले रखा होता है और इससे कोई गवर्नमेंट ने कंजम्पशन पर्पस के लिए लोन लेती है, तो इससे कोई भी प्रोडक्शन नहीं हो रहा होता। सो गवर्नमेंट ने अगर पब्लिक से कुछ पैसा लिया है तो वो उस पर जो भी इंटरेस्ट दिया जाता है वो नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं किया जाता। उसके बाद है थर्ड गाइस हमारा free medical facility provided by employer. कौन प्रोवाइड कराया है? एम्प्लॉयर प्रोवाइड करा रहा है free medical facility. Most of the student इसका आंसर नो लिखते हैं, बट गाइस भले ही फ्री है बट ये आता है नेशनल इनकम में because it's a part of a compensation, तो ये आएगा। इसके बाद फोर्थ है गाइस आपका रॉयल्टी। रॉयल्टी क्या हम लिखते हैं? सो यस, रॉयल्टी हमारे नेशनल इनकम में आता है because it's also a income generated in a economy, ठीक है। अब इसके बाद गाइस क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो हमारा, आप लोग भी साथ में अटेम्प्ट करिएगा। देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें गिवन क्या है, हमें सेविंग फंक्शन गिवन है।
कितना? Minus two hundred plus zero point two five Y. Note करिए साथ में minus two hundred plus zero point two five Y. The economy is equilibrium when income is equals to two thousand, यानी कि आपका इनकम कितनी गिवन है, इक्विलिब्रियम इनकम टू थाउजेंड। अब इक्विलिब्रियम इनकम पर गाइस क्या कंडीशन होती है, हमारा एडी हमारे एएस के बराबर होता है, राइट। हमें क्या निकालना है, calculate investment expenditure at equilibrium level of income. Investment expenditure यानी कि आई की वैल्यू निकालनी है। दूसरा ऑटोनोमस कंजम-, ऑटोनोमस कंजम्पशन निकालना है। तीसरा क्या निकालना है, मल्टीप्लायर यानी कि इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर निकाल लेंगे। देखो सेविंग फंक्शन गिवन है, ऑटोनोमस कंजम्पशन हमारा कितना निकलेगा, सेविंग को अगर हम देखें टू हंड्रेड हमारा ऑटोनोमस कंजम्पशन आ जाता है, जिसे हम स्मॉल सी और ऊपर बार से डिनोट करते हैं, राइट। सेकेंड इन्होंने पहले बोला इन्वेस्टमेंट निकालो, तो हमें पता है A D is equals to C plus I, और ए डी हमारे किसके बराबर है, ए एस के, और ए एस किसके बराबर होता है, इनकम के। सो हम यहाँ पर अगर वैल्यू पुट करें y is equals to A D is equals to C plus I, तो अगर y हमारा टू थाउजेंड है, C कितना होगा गाइस, C फंक्शन क्या बनेगा हमारा, प्लस का टू हंड्रेड, ये अगर हमारा क्या है एम पी एस है तो M P C zero point seventy five Y होगा, तो two hundred plus zero point seventy five Y plus I. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करना है हमने बस, टू थाउजेंड अगर इसको हम सॉल्व करें plus zero point seventy five Y कितना है अगेन टू थाउजेंड प्लस आई, हमें ये आई की वैल्यू निकालनी है। टू हंड्रेड प्लस ये आ जाएगा पंद्रह सौ प्लस आई और यहाँ टू थाउजेंड, टू थाउजेंड में से सत्रह सौ गए, थ्री हंड्रेड हमारा आई आ जाएगा। तो इन्वेस्टमेंट की हमारे जो इनसे पूछा, इन्होंने हमसे पूछा था इन्वेस्टमेंट, तो इन्वेस्टमेंट थ्री हंड्रेड है गाइस, और, अ, आपका ऑटोनोमस कंजम्पशन निकल गया। अब आपको मल्टीप्लायर निकालना है, तो मल्टीप्लायर तो इजी है ना निकालना। मल्टीप्लायर का फॉर्मूला क्या होता है कि is equals to one upon में one minus M P C लगा दो। एम पी सी हमारा था जीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव, तो one minus zero point seventy five, zero point two five solve करोगे तो आ जाएगा आपका मल्टीप्लायर फोर, जो कि आसान सा था, लेकिन ये क्वेश्चन हमें आने चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट है guys, meaning of multiplier and show how it works in economy. ये बहुत इंपॉर्टेंट गाइस। मल्टीप्लायर का क्या मतलब होता है, मल्टीप्लायर किसे कहते हैं, मल्टीप्लायर इसे कहते हैं K, that is the ratio of change in income with respect to change in investment in an economy. यानी कि अगर हम इनकम में कितना बदलाव आता है अगर हम एक, एक इकॉनमी में इन्वेस्टमेंट करते हैं कुछ अमाउंट की। तो अगर हमने हज़ार करोड़ की इन्वेस्टमेंट करी तो उससे इनकम में कितना बदलाव आएगा। गाइज इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखी है जिसमें पूरा प्रोसेस एमपी मल्टीप्लायर का आ, सिखाया है। अब आपको ये अटेम्प्ट कैसे करना है, आपको ये अटेम्प्ट इस तरीके से करना है कि फर्स्ट आपको मल्टीप्लायर की डेफिनेशन लिखनी है, सेकंड आपको इसका पूरा प्रोसेस बताना है जिसमें आप बताओगे कि लेट इकॉनमी इन्वेस्ट या in economy government invest amount of government invest amount of rupees thousand crore. ठीक है, तो आई आप एज्यूम करोगे, एमपीसी आप एज्यूम करोगे, let MPC is equals to zero point ninety, so MPS is zero point one zero. इस पर गाइस पूरी वीडियो बनाई है, वो पूरा प्रोसेस लिखना है सही तरीके से, स्टेप मेंशन करने हैं वन टू थ्री, और आपको इसके साथ जो आपकी बुक में टेबल गिवन है वो भी बनानी है, तभी आपको फुल मार्क्स इसमें अचीव होंगे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है how to correct excess demand in in an economy through fiscal and monetary policy. तो फिस्कल और मॉनेटरी पॉलिसी से एक्सेस डिमांड, देखो फिस्कल पॉलिसी में दो चीज़ें होती है, आपको पता होना चाहिए, टैक्स और गवर्नमेंट स्पेंडिंग। तो अगर एक्सेस डिमांड है, टैक्स भी बढ़ा देती है गवर्नमेंट और स्पेंडिंग को अपने कम कर देती है ताकि लोगों का पैसा खर्च हो। ठीक है, तो वो फिस्कल होगी। मॉनेटरी में हमारे बहुत सारे आते हैं, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव में आपका bank rate, repo rate, cash reserve ratio, सबको गवर्नमेंट क्या करती है, आरबीआई बेसिकली इसमें बढ़ा देती है ताकि लोगों को लोन अवेलेबिलिटी कम हो जाए। तो वो चीज़ हमें मेंशन करनी है, सब पर वीडियो अवेलेबल है गाइज, एक बार ज़रूर देखना। इसके बाद हमारे नेशनल इनकम के गाइज ये दो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जिसमें हम लोगों को बताया गया है क्या निकालना है, net value added at FC, sale हमें गिवन है, चेंज इन स्टॉक है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन है, एनआईटी है, एक्सपोर्ट है, डेप्रिसिएशन है। आई वांट कि आप भी अपने साथ इसे सॉल्व करो। देखो सबसे पहले तो ये सारा कुछ हमें value output method, value of output method का, यानी कि वैल्यू एडेड मेथड जो है हमारा, उसका गिवन है, राइट, सारी चीज़ें। अब हमें पता है वैल्यू एडेड कैसे निकलता है, कैसे निकलता है guys, value of output minus intermediate consumption. अब हमें वैल्यू ऑफ आउटपुट गिवन नहीं है, सो वैल्यू ऑफ आउटपुट कैसे निकलेगा उसका भी फॉर्मूला होता है। वैल्यू ऑफ आउटपुट का फॉर्मूला क्या होता है, sales plus change in stock, right. तो अब हम सेल्स कितने की है हमारी, 400 की, चेंज इन स्टॉक है 20 का, ये आ गया 380।
तो यहाँ पे वैल्यू ऑफ आउटपुट निकल के आया 380 माइनस आईसी बोले तो इंटरमीडिएट कंजम्पशन जो कि है 200, ये आ जाएगा हमारा 180। ठीक है, ये 180 आ गया। अब इन्होंने हमसे बोला है, अब वैल्यू एडेड गाइस क्या होता है, gross value added at MP बोलते हैं इसे, लेकिन हमें निकालने को बोला है N V A at F C, हमारा निकल चुका है G V A at M P. जो चीज़ निकालनी है उसको हमने लेफ्ट हैंड साइड रखना है और जो हमारे पास है उसे हमने राइट हैंड साइड रखना है। अब जी से एन पे जाना है तो हम डेप लेस करेंगे और एम पी से एफ सी पर जाना है तो हम एन आई टी लेस करेंगे। तो हमारे पास 180 था, डेप कितना दे रखा है, डेप्रिसिएशन 70 दे रखा है। एन आई टी क्या होता है, I T minus subsidies, already given है हम लोगों को 40, 180 माइनस 110 तो 70, जो भी अगर आंसर करोड़ रुपीस में गिवन है वो मेंशन कर देंगे और हमारा आंसर निकल आएगा। बहुत इजी सा कंसेप्ट है लेकिन हमें आना चाहिए। ठीक है, इसके साथ साथ गाइस दूसरा इनकम मेथड के थ्रू हम लोगों को सॉल्व करना है क्वेश्चन। इनकम मेथड में हमें क्या क्या चीज़ें गिवन है, देखो हमें निकालना है N N P at M P. ठीक है, इनकम मेथड से जब हम सॉल्व करते हैं हमारा answer N D P at F C आता है, यानी कि डायरेक्टली हमारी डोमेस्टिक इनकम निकलती है जिसे हम क्या कहते हैं N D P at F C. ठीक है, तो अब सबसे पहले क्या होता है N D P at F C का फॉर्मूला, हमारा सबसे पहले होता है compensation of employees plus operating surplus. Operating surplus किसे कहते हैं, रेंट, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट को, वही चीज़ हम लेंगे, प्लस मिक्स्ड इनकम। ठीक है, अब कंपेंसेशन हम लोगों को गिवन है गाइस 3000, ऑपरेटिंग सरप्लस हमारा आ जाएगा 600, 700, रेंट, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट कितना आ गया, कितना कितना प्रॉफिट 1000 है, थोड़ा ऊपर नीचे हो गया। मिक्स्ड इनकम कितनी है 8000। अब अगर हम इसे सॉल्व करें कितना आएगा, आठ हज़ार नौ, नौ तीन बारह, तेरह हज़ार तीन सौ हमारा N D P at F C आ गया। हमें निकालने को बोला है N N P at M P, तो जो निकालने को बोला है हम उसे यहाँ रखेंगे और जो हमारे पास है उसे हम यहाँ रखेंगे। ठीक है, अब एन पे तो है, हमें डी से नेशनल इनकम पे जाना है तो N F I A add करेंगे, एफ सी से एम पी पे जाना है तो एन आई टी भी हम ऐड करेंगे। 13,300 में एन एफ आई ए का फॉर्मूला क्या होता है guys, factor income from minus two. तो यहाँ पे फ्रॉम कितनी है, फ्रॉम हमें नहीं गिवन, टू गिवन है 60, तो 0 माइनस सिक्सटी लिखेंगे। एन आई टी कितना गिवन है, एन आई टी गिवन है हमें 500। ठीक है, तो 13,300 माइनस का 60 प्लस का 500, तो 13,800 में से 60 गया तो 13,740 आंसर हमारा आ जाएगा इसका। ठीक है, तो आपको स्टेप बाय स्टेप करना है अपना आंसर। साथ के साथ गाइस फॉर्मूला ज़रूर मेंशन करना है, इंपॉर्टेंट है फॉर्मूला मेंशन करना, अदरवाइज टीचर को नहीं समझ आएगा कि आप क्या कर रहे हो। तो फॉर्मूले मेंशन करते हुए ही आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है और बहुत घिचपिच मत करना अपने पेपर में, थोड़ा सा स्पेस देकर हर एक चीज़ का आंसर देना। तो इस तरीके से गाइस ये important question है macro economics के। नई वीडियो में मिलूंगी नए क्वेश्चंस के साथ। Thank you.